नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे नए वीडियो में, तो सबसे पहले आप लोगों को मकर्संक्रांती की बहुत-बहुत सबक्रामनाई और मैं आज आप लोगों को मकर्संक्रांती से जुरी हुई कुछ नियम बता रही हूँ जो हम लोगों को अवश्य करनी क्योंकि हम लोग सुनात अंधर में तो नियम को लेके ही चलते हैं इसलिए जो भी मानने वाले हैं कि हाँ नियमों को करने से लाब होता है उन लोगों को जरूर ही कुछ वातों का ध्यान रखना चाहिए तो आईए जानते हैं तो सबसे पहले दोस्तों मकर संक्रांती के दिन हम लोगों को बिना नहाए बिना अशनान किये भोजन ग्रहन नहीं करनी चाहिए यह है पहला नियम कि अगर हम मकर संक्रांती को मानते हैं तो हम लोगों को पहले नहाना चाहिए उसके बाद ही कुछ बनाना हम ही चाहिए और कु आपना भी तभी चाहिए जब हम अशनान कर लेते हैं क्योंकि कहते हैं दोस्तों कि अगर इस तिन हम भिना नहाए भूजन ग्रहन करते हैं तो मालक्षमी हमसे नराज हो जाती है और इसलिए हमको नहाए के भूजन करना चाहिए और हो सके तो पवित्र नदी में आप अशनान करें अगर संभव नहीं है आप पवित्र नदी में अशनान नहीं कर सके तो घर में ही गंगा जल और काला तिल डाल के जल में तब अशनान करना चाहिए और हाँ इस दिन तूलसी के पत्ते भी तोड़ने से बचने चाहिए इससे भी माता लक्षमिना राज हो जाती है और दोस्तों इस तीन तामसिक भोजन का भी नहीं करना चाहिए तामसिक भोजन बिलकुल एवाइड करना चाहिए जो भी तामसिक भोजन अगर आप वो करते हैं तो फिर आपका दानपुन का भी कोई फल आपको नहीं मिलता है और साथ ही जो भी नसेरी की चीजे हो जैसे जो भी चीज नसाके हो नसीली चीजों से भी हमको अपने आपको दूर रखना चाहिए इस दिन क्योंकि दोस्तों अगर हम इस दिन नसे कसेवन करते हैं तो हमारे आर्थे की स्थीती तो खराब होती ही है साथ ही साथ हमारे सरीर को भी काफी नुक्षान होता है उसके बाद दोस्तों इस दिन गुसा करने से भी बचने चाहिए क्योंकि ऐसा करने से भी माता लक्षमी नराज होती है इसलिए आप याद रखिए इस दिन किसी के उपर आपको सभी मत करिए देखिए दोस्तो ऐसा निये है कि धर्म करना सिर्फ पूजा पाठ करना या भगवान को मिठाय का भोग आप लगा दे भगवान खुस हो जाएंगे आपको किसी के साथ बुरा वेभार भी नहीं करना चाहिए धर्म का यही अर्थ है कि जो भी आप इस दिन करोगे उसका कोई भी दानपुन का फल नहीं मिलेगा अगर आप किसी के साथ में कुछ गलत वेभार करते हैं किसी को कुछ गलत बाते बोलते हैं तो इस चीज का आपको बिसेश ध्यान रखना है तो दोस्तों इस दिन दानपुन का भी काफी महत्त है तो कुछ कुछ चीजे हैं जिसका दान हमें अवश्य करना चाहिए जिन में से सबसे पहला है काला तिल काला तिल का दान हमें मकर संकरांती के दिन अवश्य करने चाहिए क्योंकि इस दिन अगर काली तिल का हम दान करते हैं कि सनी देव की जो कूद रिष्टी होती है उनसे भी हमको मुक्ती मिलती है और दूसरा है दोस्तो इस दिन हम लोगों को खिचरी दूसरा है खिचरी खिचरी का दान हम लोगों को अवश्य करना चाहिए और सास्त्रों में भी मानता है कि अन्न का दान सबसे बड़ा दान होता ह इसलिए हम लोगों को खास तोर पर इस दिन खिचरी बनाने चाहिए, खाने भी चाहिए और दान भी करने चाहिए क्योंकि दोस्तों जो भी इस दिन खिचरी का दान करते हैं उसके घर में कभी भी धन धान की कमी नहीं होती, माता लक्ष में प्रशन रहती हैं और तीसरा है दोस्तों अगर आप इस दिन जो भी आप गुर का दान करेंगे चाहे इस्त्री पुरुष कोई भी गुर का दान करेंगे तो भागवान सुरी भी आप से प्रसंद रहेंगे और चौथा है दोस्तों इस दिन गाई के घी का दान भी बहुत ही महतोपुर्ण माना गया है क्योंकि घी का दान करने से जीवन में दोस्तों अपार सफलता की प्राप्ती होती है इसलिए हमें छोटी छोटी चीजें हैं पर अवश दान करनी चाहिए उसमें से एक चीज है कंबल गरम कपड़े हम लोगों को कंबल का भी दान जरूर करना चाहिए क्योंकि दोस्तों कहते हैं कि आपका कोई भी ग्रह अगर खराब चल रही है तो आप अगर इस दिन कंबल का दान करते हैं तो आपके जीवन में वो ग्रह जो खराब द्रिष्टी देते हैं वो सुभ में बदल जाते हैं और उनकी अच्छी द्रिष्टी आप पे आती है इसलिए इस दिन कंबल का दान भी अवश्य करनी चाहिए और दोस्तों इस दिन चावल दूद दही का दान भी करना चाहिए इसे मातालक्षमी प्रशंद होती है और धन से सम्मंधित जो भी परेशानी आपके चल रही है वो भी श्माप्त हो जाएंगी तो दोस्तों ये तो कुछ बहुत बड़ी चीजे नहीं है बड़ इन चीजों का चोटा चोटा चीजों का अगर हम लोग ध्यान रखते हैं तो निस्चित ही हमारे लिए सुब होते हैं कोई भी पूजा पाठ हो कोई भी त्योहार हो इसको अगर हम चोटी चोटी बातों को ध्यान रखेंगे तो निस्थी तोर पे हम लोगों को खुश्या मिलेगी, मात अलक्षमी प्रशन हो जाएंगी और हाँ ऐसा नहीं है कि आज ही कि दिन आप अच्छा काम करें आपको हमेशा अच्छे कर्मों से जुरे रहना चाहिए बुरे काम कभी नहीं करने चाहिए किसी का दिल कभी नहीं दुखाना चाहिए तो चलिए दोस्तों इसी के साथ मैं वीडियो को समाप्त करती हूँ धन्यवाद